Bihar में जमीन survey का काम शुरू हो चुका है और बहुत लोगों की समस्या है कि जमीन तो उन्हें विरासत में मिली है, अपने पूर्वजों से मिली है, लेकिन उनके पास जमीन का कागज नहीं है, तो आखिर उनका survey कैसे होगा? क्या उनसे जमीन सरकार छीनने जा रही है? इस पर हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर आपको क्या करना होगा कि जमीन तो आपकी है लेकिन उस जमीन के कागजात आपके पास नहीं है, फिर जमीन का survey कैसे होगा। इसके साथ ही साथ हम आपको एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जो कि Bihar के लगभग 60% से ज़्यादा लोगों की समस्या है। यानी कि मान लीजिए कि आपके पिता की मौत हो चुकी है और आप तीन भाई हैं और इसमें हो रहा क्या रहा है कि तीन भाई में एक भाई जो है सो झगड़ालू प्रवृत्ति का है और वह बंटवारा नहीं कर रहा है और बंटवारा नहीं कर रहा है, इसके साथ ही साथ वह आपके हिस्से की भी जमीन बेच दे रहा है, तो आखिर आप अपने नाम पर जमीन का दाखिल खारिज कैसे करा सकते हैं? आपका भाई अगर आपके साथ बेईमानी कर रहा है, आपके हिस्से की जमीन अगर बेच दे रहा है या आपके जमीन पर कब्जा किए हुए है, तो आखिर आप उस कब्जे को कैसे छुड़ा सकते हैं? जमीन अगर बेच दिया है तो उस रजिस्ट्री को आप कैसे कैंसल करा सकते हैं और भाई की बिना मदद लिए आप अपने नाम पर कैसे दाखिल खारिज करा सकते हैं? तो बने रहे रिपोर्ट के में अंत तक और हम पूरी जानकारी आपको देने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. आज की रिपोर्ट काफी खास होने वाली है और जन जन से जुड़े हुए मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं। हम सबसे पहले आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर अगर कोई व्यक्ति किसी को भी अगर जमीन विरासत में मिली है, पूर्वजों से मिली है और उस जमीन के आपके पास कागजात नहीं है, कोई भाई आपको मान लीजिए कि आप तीन भाई हैं और कागज जो है आपके भाई के पास है, तो फिर वो कागज नहीं दे रहा है, तो उस जमीन का survey कैसे होगा और क्या वो जमीन आपसे सरकार छीन लेगी? तो इसका जवाब आपको हम देने जा रहे हैं। और हमने जो सरकारी अधिकारी से बात की है और उन्होंने जो बताया है वो हम आपको ऑथेंटिक जानकारी देने जा रहे हैं। सरकार के नियमों के मुताबिक जमीन survey में किसी भी मृत व्यक्ति का नाम नहीं चढ़ाया जाएगा। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि मान लीजिए कि आपके पिता, दादा, परदादा के नाम पर है और आज वो इस दुनिया में नहीं है, तो survey में उनका नाम नहीं चढ़ाया जाएगा। मान लीजिए कि किसी की जमीन का दस्तावेज दादा परदादा के अलावा किसी ऐसे व्यक्ति के नाम पर है जो कि इस दुनिया में नहीं है, उनकी मौत हो चुकी है, ऐसे स्थिति में उस व्यक्ति के जितने भी वारिस हैं सभी का नाम सर्वे में चढ़ाया जाएगा। इसके लिए पंचायत की ग्राम सभा में पारित वंशावली लगानी पड़ेगी। साथ ही जमीन मालिक का मृत्यु प्रमाण पत्र, डेथ सर्टिफिकेट भी बनवाना पड़ेगा। और हम इससे पहले की रिपोर्ट में आपको बता चुके हैं कि अगर 10 साल, 20 साल, 50 साल पहले भी किसी की मौत हो चुकी है और डेथ सर्टिफिकेट अब तक आपने नहीं बनवाया है तो आप कैसे उनका डेथ सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, वो आप चैनल पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। वहीं आपको बताते चले कि अगर आपके दादा परदादा से मिली पैतृक संपत्ति है जिसका बंटवारा नहीं हुआ है, ऐसी स्थिति में जमीन सर्वे में अलग-अलग नाम नहीं चढ़ाए जाएंगे। दस्तावेज में पहले से जिनका नाम मौजूद है उनके ही नाम पर भूमि सर्वे होगा। पैतृक संपत्ति का अगर विवाद कोर्ट में अगर चल रहा है तो जो दस्तावेज में अभी मालिक है उसका नाम सर्वे में चढ़ा दिया जाएगा और कोर्ट केस का नंबर भी उसमें दर्ज किया जाएगा। बाद में जब कोर्ट का फैसला आएगा उसके आधार पर संशोधन किया जाएगा। अगर आपके पास जमीन के कागजात नहीं है, जमीन पुश्तैनी है, तो उसका आप khatiyan से भी नाम निकलवा सकते हैं। हमने khatiyan भी कैसे पुराना khatiyan आप घर बैठे mobile से डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम पहले वीडियो बना चुके हैं, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा आपको पंचायत से वंशावली भी बनवा कर देनी होगी, इसके लिए पांच गवाहों की भी जरूरत पड़ेगी। वंशावली अगर पहले से आपने बनवा रखी है तो अच्छी बात है, और नहीं बनवा रखी है तो अभी भी देर नहीं हुई है, आप जाकर वंशावली बनवा लीजिए। रजिस्ट्री नहीं है और khatiyan में भी जानकारी नहीं मिल रही है तो जमीन से जुड़ी कोई भी पुरानी रसीद है वो भी सर्वे में मान्य होगा। यानी कि जमीन आपकी है, इसका कोई एक भी सबूत आपको सरकार के सामने पेश करना पड़ेगा। और मान लीजिए कि पुराना रसीद भी आपके पास अगर नहीं है तब आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे, तब आपको बताते चले कि आपके जमीन के अगल बगल यानी कि पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण जो जमीन होगी उसकी चौहद्दी में तो आपकी जमीन के बारे में जरूर दर्शाया गया होगा, उस कागजात के आधार पर भी आपका सर्वे हो सकता है। अब हम आपको जो जानकारी देने जा रहे हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है और कृपया इसे ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हम भी भुक्त भोगी हैं और हमने इसके बारे में लगातार रिसर्च की और तीन रास्ते निकले हैं। वो तीनों रास्ते हम आपको बताने जा रहे हैं, जो आपको आसान लगेगा आप उस रास्ते को अपनाकर अपनी जमीन को जो कि दादा परदादा के नाम पर है उसे अपने नाम पर करा सकते हैं।
आपको बताते चले कि मान लीजिए हम अपने पर ही उदाहरण देकर आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। मान लीजिए कि हमारे दादाजी के नाम पर सारी की सारी जमीन प्रॉपर्टी है और हमारे पिताजी मान लीजिए कि तीन भाई है। अब इसमें क्या है कि अब दादाजी ने कोई बिल बना करके नहीं गए हैं, बिल आप यानी कि वसीयत जिसको कहते हैं, या फिर उन्होंने अपने जीते जी तीनों बेटों के बीच में बंटवारा नहीं किया और अब तीनों भाई अगर बंटवारा करना चाहते हैं, उसमें एक भाई जो है लफड़ा लगा रहा है, वह झगड़ालू प्रवृत्ति का है। और आपको बताते चले कि जमीन का बंटवारा एक हजार रुपये के स्टाम्प पेपर पर होता है और एक हजार से कम के स्टाम्प पेपर पर अगर आप जमीन का बंटवारा अगर करते हैं तो फिर आपके नाम पर मोटेशन यानी कि दाखिल खारिज नहीं हो पाएगा। अब आपको बताते चले कि मान लीजिए कि तीन भाई है जिसमें एक भाई झगड़ालू है और वो स्टाम्प पेपर पर साइन नहीं कर रहा है, यानी कि बंटवारे के कागज़ पर साइन नहीं कर रहा है, वो दोनों भाई को परेशान करना चाहता है। वैसी स्थिति में आप क्या करेंगे? मान लीजिए कि जो भाई झगड़ालू है वो क्या कर रहा है कि अपने हिस्से की ज़मीन तो बेच ही ले रहा है, बल्कि भाई के हिस्से की भी ज़मीन बेच ले रहा है। तो उसके लिए सबसे पहला एक रास्ता है कि आप पार्टीशन सूट करें। पार्टीशन यानी कि बंटवारा का आप केस करें, लेकिन पार्टीशन सूट में सालों लग जाते हैं, उसमें सालों लग जाते हैं और बंटवारा यानी कि फैसला नहीं हो पाता है। एक रास्ता तो ये है जो कि काफ़ी मुश्किल भरा है और इसमें खर्च भी बहुत ज़्यादा है। दूसरा रास्ता है कि मान लीजिए कि हमारे पिताजी तीन भाई, एक भाई झगड़ालू है जो कि प्रॉपर्टी का बंटवारा नहीं करने दे रहा है। वैसी स्थिति में क्या हो सकता है? वैसी स्थिति में एक काम ये हो सकता है कि हमारे पिताजी क्या करें कि किसी एक ऐसे विश्वासी व्यक्ति के नाम पर जमीन की अपने हिस्से की जमीन रजिस्ट्री कर दे और जिस व्यक्ति के नाम पर वो रजिस्ट्री करे उस वो व्यक्ति जो है हमारे पिताजी के बेटे यानी कि हमारे नाम पर रजिस्ट्री कर दे। ये काफ़ी आसान है, लेकिन इसमें खर्च ज़्यादा है। इस ये रास्ता काफ़ी आसान है कि हमारे पिताजी किसी दूसरे के नाम पर रजिस्ट्री कर दे और उस वो व्यक्ति हमारे नाम पर रजिस्ट्री कर दे। इससे क्या है कि मोटेशन भी बड़ी जल्दी आसानी से हो जाता है। लेकिन आपको बताते चले कि कहीं पर 10 प्रतिशत, कहीं पर 12 प्रतिशत, कहीं पर 8 प्रतिशत, यानी कि जो ज़मीन का जो सर्किल रेट है, मान लीजिए कि ज़मीन का सर्किल रेट पाँच लाख रुपया है और आपके आपके हिस्से में दस कट्ठा ज़मीन है, तो दस कट्ठा ज़मीन है तो दस कट्ठा ज़मीन जो व्यक्ति रजिस्ट्री कराएगा उसको लगभग पाँच लाख रुपया रजिस्ट्री में लगभग खर्च होगा। तो ये एक रास्ता है, लेकिन इसमें आपको पाँच लाख दस लाख आपके पास जितनी भी ज़मीन है उतना ज़्यादा माने एक कट्ठा पर सर्किल रेट का 10% आपको खर्च करना पड़ेगा लिखने में और लिखवाने में। पहली दूसरा रास्ता ये हो गया। और तीसरा सबसे आसान रास्ता जिसमें कम खर्च होगा, वो रास्ता भी आप जरा सुन लीजिए। मान लीजिए कि हमारे पिताजी तीन भाई, एक भाई झगड़ालू, हम पहले ही बता चुके हैं, अब वो प्रॉपर्टी का बंटवारा नहीं कर रहा है, वैसी स्थिति में क्या किया जाएगा? तो वैसी स्थिति में आसान रास्ता क्या है वो आप जरा ध्यान से सुनिएगा। हम क्या करेंगे, हम अपने पिताजी के बेटे, हम मान लीजिए कि दो भाई एक बहन है, वैसी स्थिति में हम अपने पिता के ऊपर जो है सिविल कोर्ट में बंटवारे का केस कर देंगे कि हमको संपत्ति में से मेरा जो हिस्सा है वो आप बांट करके दीजिए। हम कोई वकील के माध्यम से कोर्ट में केस करेंगे और कोर्ट में जब केस करेंगे तो हम या हमारा भाई या हमारे पिताजी, इन तीनों का मन तो मिला हुआ है, लेकिन हम सरकार को दिखाने के लिए केस करेंगे और केस जब हम करेंगे उसके बाद अगले डेट पर हम कंप्रोमाइज अपने पिताजी के वकील के समक्ष लगा लेंगे। हमारी जो बहन है अगर वो हिस्सा जमीन में नहीं लेना चाहती है तब वह कोर्ट में जाकर के ये लिखित में कह देगी कि हमें अपने पैतृक संपत्ति में से हिस्सा नहीं चाहिए, तो जमीन जो है अब कोर्ट ऑर्डर कर देगा कि दोनों भाइयों के बीच में, देखिए हमारे पिताजी में बंटवारा भाइयों में नहीं हुआ था, अब पिताजी के नाम पर भी जमीन नहीं है, जमीन दादाजी के नाम पर है, लेकिन कोर्ट ये आदेश करेगा कि हमारे यानी कि हम दो भाइयों का जो भी हिस्सा होगा वो दोनों भाइयों को बराबर बांट दिया जाए। वही कोर्ट का पेपर जब आप ले करके जब जाइएगा सीओ साहब के पास, तब आपका बंटवारा होगा और आपके नाम पर यानी कि हमारे नाम पर जो है म्यूटेशन भी हो जाएगा। यानी कि हमारा चाचा जो अरंगा लगा रहा था, बंटवारा नहीं करने दे रहा था, परेशान करने का जुगाड़ लगा रहा था, वह हाथ मलता रह जाएगा। और इन सारी प्रक्रियाओं में आपको 25 से 30 हजार ज़्यादा से ज़्यादा खर्च होगा। और ये जानकारी जो हम आपको दे रहे हैं, हमने खुद एक वकील साहब से बात की है, रिसर्च किया है और आप कह लीजिए कि हम ऐसी परिस्थितियों के भुक्तभोगी हैं। और हमने सोचा कि ऐसा बहुत सारे घर में होता है, बहुत सारे घर में जहां दो भाई है, चार भाई है, पांच भाई है, एक भाई कोई ना कोई हरामी टाइप का निकल जाता है जो कि परेशान करने की नीयत से बंटवारा करना ही नहीं चाहता है। अब दूसरा चीज हमने आपको बताया था कि अगर आपका वो जमीन आपका हिस्सा अगर बेच देता है तब आप केस करते हैं, तब उसने जिसको जमीन बेचा है वो रजिस्ट्री भी कैंसिल हो जाती है। इस बात को भी ध्यान में जरूर रखिएगा। और आपको अगर हम पर एक प्रतिशत भी अगर भरोसा अगर नहीं हो तब आप सिविल के किसी वकील से, देखिए किसी भी वकील से आप संपर्क मत कीजिएगा। वकील जो होता है क्रिमिनल लॉयर एक अलग होता है, सिविल का वकील एक अलग होता है। यानी कि जमीन वगैरह का जो मामला देखता है या केस जो लड़ता है उसका वकील अलग होता है, क्रिमिनल केस का वकील अलग होता है। जो सिविल मामले के जानकार हैं, जो सिविल मामले के वकील हैं, उनसे जब आप पूछेंगे तब आपको वो बताएंगे कि आपको prince ने जो जानकारी दी थी वो एकदम सही जानकारी दी थी और इस रास्ते से जाकर आप आसानी से अपनी ज़मीन अपने नाम पर दाखिल खारिज करा सकते हैं। जो संपत्ति अभी आपके दादा परदादा या पिताजी के नाम पर है और भाई आपका हरामी निकल गया, जिसके कारण वो बंटवारा नहीं करने दे रहा है। आपको ये जानकारी कैसे लगी आप ज़रूर बताइएगा। और अगर आपका कोई भी सवाल हो किसी भी प्रकार का तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा, हम अगले वीडियो में उसका जवाब देने का ज़रूर प्रयास करेंगे। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।